इसके बाद बीजेपी ने पीसी करके आरोप लगाया कि वह जो राइली थी इसके बड़ावासी में बोल रहे हैं योगी जी कहते हैं सारे गुंडे जेल में हैं अगर यह कहते हैं तो मैं तो यह कहता हूँ जो एडियार के रिपोर्ट है समझवाजवादेश पाटी या किसी राजनेतिक द्रक्ति का रूप नहीं है एडियार के रिपोर्ट काती है कि सारे गुंडे और अपराधी सरकार में हैं और अनिल राजबर को यकिन नहीं हो तुमाने मुख्धमंत्रियों पूम मुख्धमंत्री के उपर का अपराधी केस देख ले और बिता दें आपको कि ओप अपराधिक केस आई पीची की धाराएं किसके ओपर लगती है और योगी के रूप में जिस व्यक्तिक के ओपर तमाम अपराधिक मुकद में लगे थे वह मुख मंत्री बनने के बाद भी इतना राजनयतिक और नयतिक साहस नहीं था कि अपनी सरकार में ही नियाले को पर भरोस पूली गए भासा है कि माफियाओं का पैसा लगा था वहीं की गई थी सूप तो सूप चलनियों हसे आदानी अंबानी के टुकड़ों पर पलने वाले चंदा चोरों कि यह पाइटी किसी और को पर आरोप लगा है इससे जदा मजा क्या हो सकता है क्या लग रहा कल कि रही से मैं बोला ने बधवास हैं इस्टूल मंत्री की इस्टूल छिनने वाला है अनिल राजभर को अपनी नोकरी पर आ गया है कि सब कुछ करते रहा गया और इतनी बड़ी रही हो गई आपको पता है कल प्रसासन ने नेट को आफ कर दिया था सनक जाम कर दिया था पुलिस के तर्वांचल से सुप्रास साफ और किसान कभी नहीं करेंगे इंको मॉफ एक और बात जंताम चल ले है कि जो प्रकास राजभर वादे कर रहे थे उसमें अख्ले स्यादों ने हामी नहीं बड़ी जनतामें कर रहे हैं चर्चा है कि सरकार से मुक्ति कैसे पाइजा है योगी का में ससाहे की है दिस एक एक चर्चा है का मुख्यमंत्री बन कि वाय आ Princi बड़ सबर मंतिले को और और मैं आपको बता रहा हूं का पलत कि अध्यू सबाद है मुख्यमंत्री बन कर